सड़क हाथसे में गंभीर रूप से घायल उन्नाव बलतकार पिडिता और उसके वकिल की हालक शनिवार को भी सात्वे दिन गंभीर बनी हुई है किंग जोर्ज मेडिकल यूनिवरसिटी के ट्रामा सेंटर के प्रभारी डॉक्टर संदीप तिवारी ने बताया कि पिडिता अब भी वेंटिलेटर पर है और उसे निमोनिय हो गया है जिसके वज़ा से उसे बुखार आ रहा है उसे ब्लेड पेरिशन नियमित करने की दवा भ रही है पिडिता की गले में छोटा सा छेद करके ट्यूब द्वारा ऑक्सिजन दिया जा रहा है उसे अभी तक होश नहीं आया है और डक्टरों की टीम 24 घंटे उसके निगरानी कर रही है उन्होंने बताय कि घायल वकील महिंदु सिंग को वेंटिलेटर से तो हटा लिया लेकिन उसकी हाला गंभीर है और सके सिर में भी चोट लगी है और उसके भी करने करने में आसानी होती है है झाल झाल